हेलो फ्रेंड्स, मैं RAM THAKUR स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल अल्टीमेट LAKSHYA में। आज ट्रिगोनोमेट्री का हम सेकंड पार्ट करने वाले हैं जो है क्वेश्चन सेक्शन। कल हमने इसका पूरा कंसेप्ट और सारे जो इससे रिलेटेड ट्रिक है और जो कुछ रिलेटिव प्रॉब्लम्स थे उसको हमने देखा। अब आज जो है इसका अगला सेक्शन जो हम हर चैप्टर के बाद करते हैं क्वेश्चन का सीरीज़, तो वही अभी जो है दस क्वेश्चन का हम एक सीरीज़ करेंगे जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ट्रिगोनोमेट्री में इससे बाहर कुछ भी नहीं आता, आपको उतना टफ लेवल नहीं होता है इसमें। अप टू टेन तक हमेशा पूछते हैं रेलवे में या एसएससी में, जैसे सी एच एस एल हो गया, स्टेनो हो गया, ये सब का एग्ज़ाम जो है इस सब में एसएससी का जैसे सी पी ओ, ये सब जो है ना, तो ये सब एग्ज़ाम में इससे बाहर जो है कुछ नहीं आता है। ट्रिगोनोमेट्री का ज़्यादा हाई लेवल का क्वेश्चंस नहीं आते हैं। तो उसी के बेस्ड मैंने प्रीवियस ईयर्स को देखते हुए और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का एक सीरीज़ निकाला है, तो वही आज हम करेंगे। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन क्या है। Tan theta plus cot theta by, ये वाला क्वेश्चन हम अभी कर रहे हैं, tan theta plus cos theta by tan theta minus cos theta is equals to two. अब देखिए ये जहाँ भी दिया रहेगा ना तो इसको ध्यान से आप देखिएगा, इसको इग्नोर मत कीजिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन का बहुत अहम पार्ट होता है। खास करके जो भी ट्रायंगल से रिलेटेड होता है, जितना भी ट्रिगोनोमेट्रिक प्रॉब्लम है उसमें ये काफ़ी अहम चीज़ होता है। यहाँ देखिए जीरो से बड़ा है थीटा एंड नाइन्टी से छोटा है, ठीक है, तो आपको ये ध्यान में रखना है कि एंगल हमेशा क्या होगा, नाइन्टी से छोटा होगा, ठीक है। चलिए then the value of sine theta is, अब साइन थीटा क्या होगा इससे फाइंड करना है हमें। ऑप्शन दिया हुआ है हमारे पास, देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो टू है तो इसको टू बाई वन कर सकते हैं, टू बाई वन कर सकते हैं। उसके बाद हमने सिर्फ कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो, जो मैंने आपको नंबर सिस्टम पढ़ाया था उसमें कंपोनेंडो और डिविडेंडो बताया था, है ना, कि अगर ए बाई बी है तो अगर उसको कंपोनेंडो डिविडेंडो हम करेंगे तो उसमें क्या करते थे हम, क्या करते थे, ए प्लस बी कर देते थे और यहाँ पे ए माइनस बी कर देते थे। ए को ही ऊपर नीचे लगते थे और बी को एक बार प्लस एक बार माइनस कर देते थे, right. A plus A plus B और ए माइनस बी, ओके कर देते थे। चलिए दोनों साइड हमने यही किया, A plus B A minus B किया तो हमारे पास आके अब देखिए यहाँ से जो है कॉट, ये कॉट और ये कॉट कैंसिल आउट हो गया, तो क्या बचा टू टेन थीटा, ठीक है। अच्छा इधर देखिए आपका इधर पे tan theta tan theta cancel out हो गया, क्या बचा टू कॉट थीटा, तो टू टू कैंसिल हो गया, तो आपका क्या बचा tan theta by cot theta is equals to three by one. तो अब देखिए वन बाई कॉट थीटा क्या होता है, वन बाई कॉट क्या होता है, वन बाई कॉट क्या होता है बताइए। आपको मैंने बताया था कि टेन का ही उल्टा क्या होता है, कॉट होता है, राइट। तो कॉट थीटा यहाँ क्या होगा, वन बाई कॉट थीटा क्या होगा, वन बाई कॉट थीटा क्या होगा, टेन थीटा, टेन ही तो होगा ना। तो यहाँ हमने इसको टेन कर दिया तो ऊपर चला गया ये टेन, तो क्या हो गया tan square theta is equals to three. तो अब दोनों साइड अगर हम रूट लेंगे तो टेन थीटा क्या होगा, रूट थ्री नहीं हो जाएगा। और जो मैंने आपको टेबल बताया था उसमें टेन थीटा का कौन से डिग्री पे, कौन से एंगल पे रूट थ्री था, तो अगर आपको याद होगा तो आप देखेंगे कि सिक्सटी डिग्री पे रूट थ्री था। तो सिक्सटी डिग्री यानी अब हमारे पास थीटा क्या आ गया, सिक्सटी डिग्री। थीटा क्या आया, सिक्सटी डिग्री। अब थीटा आ गया तो हमको फाइंड क्या करना है, साइन थीटा फाइंड करना है, साइन थीटा यानी साइन कितना है, सिक्सटी डिग्री। तो साइन सिक्सटी डिग्री टेबल में क्या था, root three by two, find कर लिया। तो देखिए इन क्वेश्चनों में जो है मैक्सिमम जगह या तो यही तरह का आपको इस तरह का ही रूल्स अप्रोच आपको लाना होगा, या फिर अलग टाइप का क्वेश्चन के लिए जो है अलग अलग जो रूल्स है वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इसको आप ध्यान से देखें। इस सब टाइप का जब भी अपर ऊपर और नीचे इस टाइप का दिया हो तो उसको जो है हमेशा कंपोनेंडो और डिविडेंडो ही करना होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है आपका अगर cos x plus cos y is equals to two, देखिए यहाँ एंगल के जगह जो है ना एक्स एंड वाई दिया हुआ है, ठीक है, थीटा के जगह क्या कर दिया है एक्स एंड वाई, ठीक है। चलिए तो एक्स एंड वाई दिया हुआ है, अच्छा उसका वैल्यू टू कर दिया, find the value of sine x and sine y. तो यहाँ बोला जा रहा है कि तो sine x plus sine y का वैल्यू क्या होगा। काफ़ी एग्जाम्स में ऐसे क्वेश्चंस आते ही हैं, अब ज़रूरी नहीं है यही क्वेश्चन आ जाए, पर पैटर्न यही रहेगा। तो जब आपको डिफरेंट क्वेश्चंस को आप अप्रोच को देखेंगे, जो अलग अलग क्वेश्चंस में अलग अलग अप्रोच होता है, तो आपको इतना मतलब समझ में आ जाएगा कि कौन सा क्वेश्चन किस टाइप से सॉल्व करना है। और रहा बात क्वेश्चन सॉल्विंग का, तो वो तो जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक नहीं होगा। तो देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो यहाँ हमने पहला क्वेश्चन कर लिया, तो क्या आया था रूट थ्री बाई टू, यानी आंसर क्या होगा इसका, बी ऑप्शन होगा। चलिए यहाँ देखते हैं, यहाँ क्वेश्चन समझ में आ गया। तो अब देखिए इसमें कुछ नहीं करना होता है, साइन एक्स और कॉस वाई क्या है, टू है। तो साइन एक्स को अगर वन, कॉस एक्स को वन मानते हैं, कॉस को, और दोनों ही कॉस को अगर वन मानते हैं तो क्या हो जाएगा, x is equals to y is equals to zero होगा। कैसे बताइए, क्योंकि वन प्लस वन हो जाएगा तो वो क्या होगा, जीरो के बराबर ही होगा ना। तो sine x plus sine y क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है, सिंपल है। आप थोड़ा ध्यान से देखिए यहाँ पे cos x plus cos y two है, इसका मतलब क्या है, कॉस एक्स का वैल्यू वन है और कॉस वाई का वैल्यू क्या है, वो भी वन है, तब तो टू हुआ ना, तभी तो टू हुआ। ये टू कैसे हुआ, कॉस एक्स का वैल्यू वन होगा क्योंकि मैक्सिमम तो वन ही हो सकता है वैल्यू, और कॉस वाई का भी मैक्सिमम वैल्यू वन ही हो सकता है, टू तो होगा नहीं किसी का, तो इसका मतलब है वन प्लस वन ही होगा। तो वन प्लस वन होने का मतलब x is equals to y है, क्योंकि है तो कॉस ही ना, तो कॉस का तो सेम वैल्यू पे ही सेम सेम डिग्री पे ही सेम वैल्यू देगा, तो इसलिए एक्स वाई के बराबर हो जाएगा, जो बराबर है वन के, सॉरी जीरो के, ठीक है। तो जब जीरो हो गया, क्योंकि कॉस जीरो तो वन होता है, क्या होता है कॉस जीरो वन होता है ना, तो एक्स का वैल्यू क्या होगा, जीरो, सॉरी कॉस नाइन्टी वन होता है, तो कॉस नाइन्टी हो गया आपका जीरो, ठीक है, और कॉस जीरो होता है वन, तो यहाँ एंगल तो जीरो है, है ना, तो उस हिसाब से साइन जीरो और कॉस साइन एक्स के जगह साइन जीरो और साइन वाई के जगह साइन जीरो, तो जब दोनों का वैल्यू जीरो पे क्या होता है, जीरो ही आता है, तो उस समय में क्या लेंगे हम, sine x plus sine y zero हो जाएगा, आंसर क्या आ जाएगा आपका जीरो। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। The value of tan one degree, tan two degree, tan three degree up to tan eighty nine degree, तो इसका वैल्यू क्या होगा। देखिए इस टाइप का क्वेश्चन में हमने एक जो आपको बताया था कि साइन नाइन्टी माइनस थीटा, एकदम कल का कंसेप्ट में लास्ट में मैंने आपको बताया था, नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा। ऐसे टेन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होगा, कॉट थीटा होगा, होगा। तो अब देखिए अगर यहाँ पे क्या इस टाइप का क्वेश्चन में ना आपको वन डिग्री टू डिग्री का तो फाइंड नहीं है, और ऐसे आप करने जाएंगे तो कैसे कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे। यहाँ देखिए वन प्लस एटी नाइन क्या हो जा रहा है, नाइन्टी, ध्यान से समझिए पहले। इसी तरह टू प्लस जो एटी एट होगा वो क्या होगा, नाइन्टी, और थ्री प्लस एटी सेवन क्या हो जाएगा, नाइन्टी। तो यानी हर दो गो मिलकर को जो अगर पेयर अप कर दें हम तो दो दो मिलकर क्या आ जाएगा आपका, नाइन्टी नाइन्टी आ जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए टेन वन को हम लिख सकते हैं tan ninety minus eighty nine लिख सकते हैं, एटी नाइन लिख सकते हैं। तो टेन नाइन्टी माइनस थीटा क्या हो जाता है, कॉट थीटा, तो ये is equals to cot eighty nine होगा। तो अब देखिए टेन वन के जगह हम कॉट एटी नाइन और टेन एटी नाइन कितना हो जाएगा, ये दोनों मिलके, ये दोनों मिलके हो जाएगा वन। तो इसी तरह one into one into one सारा चलता जाएगा, लेकिन एक जगह आएगा जो उस यहीं यहाँ पे जो है हमें वही देखना है। थर्टी का थर्टी ले लेंगे, फोर्टी का फोर्टी, लेकिन फोर्टी फाइव पे जब जाएंगे तो क्या होगा, वो तो किसी से पेयर अप नहीं होगा, तो टेन फोर्टी फाइव अकेला रह जाएगा। क्या हो जाएगा, टेन फोर्टी फाइव अकेला हो जाएगा। तो टेन फोर्टी फाइव भी हम जानते हैं क्या होता है, वन ही होता है, तो इसका वैल्यू क्या आ जाएगा, वन। हमेशा इसका वैल्यू क्या आ जाएगा, वन आएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। If theta be an acute angle, theta acute angle है, एक्यूट एंगल यानी न्यून कोण, न्यून कोण क्या होता है, zero degree to ninety degree को क्या बोलते हैं, न्यून कोण, यानी acute angle. And seven sine square theta plus three cos square theta is equals to four, है ना। तो then find the value of tan theta, tan theta क्या होगा। अब बताइए इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं करना है, हम साइन स्क्वायर थीटा को क्या लिख सकते हैं, साइन स्क्वायर थीटा क्या होता है, साइन स्क्वायर थीटा क्या होता है, one minus cos square theta होता है, फॉर्मूला है हमारे पास होता है। जस्ट हमने सेवन साइन स्क्वायर की जगह one minus cos square theta लिख दिया, थ्री कॉस स्क्वायर को एज it is छोड़ दिया। तो अब देखिए seven into one seven minus seven cos square theta, और यहाँ थ्री कॉस स्क्वायर थीटा होगा तो क्या होगा, इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, देखिए कितना इजी है ये। Seven minus seven cos square theta आएगा, और क्या है यहाँ पे plus three cos square theta है, और उधर तो आपका फोर जैसे है वो ऐसे ही फोर रहेगा। चलिए अब देखिए सेवन तो सेवन, सेवन अगर उस साइड जाएगा तो क्या होगा, माइनस थ्री, ये प्लस में है, उस साइड गया तो क्या होगा, four minus seven that is minus three, क्या होगा, माइनस थ्री हो जाएगा। ठीक है, इसको माइनस थ्री कर दिए। ठीक है, ये हो गया आपका माइनस थ्री, ये हो गया आपका माइनस थ्री। इधर क्या बचा आपका, ये सेवन आपका चला गया, तो इधर क्या बचा, minus seven cos square theta plus three, तो ये क्या बन के आ जाएगा, minus four cos square theta, ठीक है, is equals to minus three. ये कॉस स्क्वायर थीटा इधर रहने दिए, माइनस फोर को उस साइड ले गए तो क्या होगा, minus three by minus four, minus minus cancel और थ्री बाई फोर, तो क्या आया, कॉस स्क्वायर थीटा क्या आया, थ्री बाई फोर। अब cos square three by four आया तो कॉस थीटा क्या होगा, स्क्वायर उस साइड जाएगा तो रूट बन जाएगा, रूट बन जाएगा, तो रूट थ्री बाई फोर को क्या लिख सकते हैं, फोर का रूट टू तो, तो होता है टू, तो रूट थ्री बाई टू होगा, होगा। चलिए तो इससे थीटा क्या आया, थीटा थर्टी डिग्री, क्योंकि कॉस थर्टी का वैल्यू होता है रूट थ्री, तो जब थीटा का वैल्यू थर्टी डिग्री आया तो टेन थर्टी डिग्री क्या होता है, टेबल से डायरेक्ट हम लिख देंगे वन बाई रूट थ्री आ गया। तो आप देख रहे होंगे कि आपको जो एंगल है थीटा का, जो मैंने आपको टेबल बताया था कि zero degree, thirty degree, sixty degree, forty five, ninety पे क्या होता है, उसी हिसाब से आपको यहाँ भी करना होता है। ठीक है, चलिए अब है आपका जो नेक्स्ट है वो है the value of sine square one degree, sine square five degree plus sine square nine degree up to sine square eighty nine. ये उसी टाइप का क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, साइन वन को हम क्या लिख सकते हैं, कॉस कर सकते हैं, क्या होगा, कॉस स्क्वायर एटी नाइन होगा, राइट। जैसे मैंने वहाँ बताया sine ninety minus theta cos theta होता है, तो कॉस स्क्वायर और साइन स्क्वायर मिलके क्या होगा, वन, यानी एक पेयर जो है वो मिलके क्या बनाएगा, वन आंसर देगा। जैसे वन और एटी नाइन वाला टर्म क्या देगा आपको, वन आंसर देगा, टू और एटी एट वाला वन देगा। इस तरह कितना पेयर होगा, यहाँ नाइन्टी है तो फोर्टी फाइव पेयर आएगा, आएगा फोर्टी फाइव पेयर। तो चलिए अब देखते हैं कैसे इसको सॉल्व किया गया है। तो बस मैंने जो बताया ये मिल करके आपको क्या बनेगा, cos square sine square one, number of terms क्या है twenty three by two that is eleven, twenty three है ना, क्योंकि फोर का डिफरेंस जा रहा है तो ट्वेंटी थ्री टर्म होगा, डिवाइड बाई टू, क्योंकि दो पेयर मिलके एक बनाएगा तो वो क्या होगा इलेवन वन बाई टू, तो इसको वन से इंटू किए वो क्या आया इलेवन वन बाई टू ही आ गया। समझ में आ रहा है, यानी आपका आंसर क्या हो जाएगा ए। बस इसमें कुछ नहीं करना होता, इसी टाइप से करना होता है। इसमें आपको पेयर बनाना है और वो पेयर जो है हमेशा क्या वैल्यू देगा, वन देगा, चाहे वो प्लस वाले में हो चाहे वो इंटू वाले में हो। तो ये आपको ध्यान देना होगा, इस चीज़ को समझना होगा, तभी जो है हो पाएगा। ठीक है, तो ऐसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। चलिए आगे का क्वेश्चन देखते हैं क्या है।
Sine square five ten fifteen up to ninety, उसी टाइप का क्वेश्चन है आपका, ठीक है। फाइव और एट्टी फाइव क्या बनाएगा, फाइव और एट्टी फाइव बना देगा यहाँ पे वन, टेन और एट्टी इस तरह से जाएगा, तो वो कितना टर्म होगा, number of terms by two कर देंगे, जो जो पेयर बन रहा है, तो कितना पेयर बन रहा है यहाँ पे, सत्रह पेयर बन रहा है, ठीक है, सत्रह पेयर है तो दो से डिवाइड कर दिए, वन वन वैल्यू देगा, और प्लस में साइन नाइन्टी क्या होता है वन, तो वन का स्क्वायर वन, तो इसको करने से हमारे पास क्या सॉल्यूशन आ गया, nine whole one by two, answer D हो गया इसका आंसर। देखिए इस टाइप का क्वेश्चन में हमेशा यही करना है, पेयर बनाना है और वो पेयर जो है हमेशा वैल्यू क्या देगा, वन का वैल्यू देगा, और जो एक्स्ट्रा बच जाएगा उसका वैल्यू हमको पता होता है, टेबल में दिया है, हमने याद कर चुका है, तो उसको पुट कर देंगे, आ गया। चलिए सेवन नंबर क्वेश्चन क्या है, ये देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है और थोड़ा सा समझने वाली क्वेश्चन है, तो इसको ध्यान से समझिएगा। Sine seventeen degree x by y है, then sine seventeen degree क्या है, x by y, then find the value of sec seventeen minus sine seventy three, इसका वैल्यू फाइंड करना है। लेकिन एक चीज़ देखिए, सेवेंटी थ्री और सेवनटीन मिलकर कितना हो जा रहा है, नाइन्टी हो जा रहा है ना, इसका मतलब हमको इसी चीज़ को हिट करना है कि कैसे हो रहा है, ठीक है। तो देखिए एक आपको सेवेंटी थ्री है, एक सेवनटीन है, एक तो नाइन्टी होगा ही, एक एक्स दिया हुआ है, एक्स वाई दी वाई दिया हुआ है, तो ये वैल्यू पाइथागोरस थ्योरम से निकाल लिए, जो हमारा बेसिक्स था, ये पी है, ये बी है, ये एच है, तो एक्स बाई वाई है तो क्या है, sine P x by y है क्या है, पी वाई एच, तो पी है एक्स, एच है वाई, तो इसका वैल्यू पाइथागोरस थ्योरम से आ गया under root y square minus x square आ गया। अब क्या फाइंड करने बोल रहा है, सेक सेवनटीन, सेक सेवनटीन यानी थीटा तो ये है ना, तो सेक सेवनटीन मतलब कॉस का उल्टा, यानी कॉस क्या होता है बी बाई एच, तो यहाँ हो जाएगा एच बाई बी, वही किया है हमने, एच वाई है बी ए है, minus sine seventy three degree, sine seventy three seventy three theta ये है, तो परपेंडिकुलर ये हो जाएगा, हाइपोटेनियस ये हो जाएगा, बस उसी को पुट किया आ गया, उसको सॉल्व करने से आपका वैल्यू निकल के आ गया क्वेश्चन के according x square by under root x square plus y square minus x square, ठीक है। ऐसे इसको सॉल्व करना है, कितना ईजी है बताइए। चलिए अब है the expression tan fifty seven plus cot thirty seven by tan thirty three cot fifty three is equals to कितना होगा। अब देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमको थोड़ा अलग टाइप से जाना होगा, कैसे, अभी देखिए tan fifty seven cot thirty seven and tan thirty three cot fifty three, ठीक है, ऊपर नीचे अगर आप देखें तो नाइन्टी डिग्री फॉर्म कर रहा है, कर रहा है, तो tan ninety minus theta cot theta होता है, तो ऊपर को कॉट थर्टी थ्री और कॉट फिफ्टी थ्री आ गया, टेन फिफ्टी थ्री आ गया उल्टा। अब देखिए अब सारा जो टेन का जो हमारा और कॉट का जो है वो देखिए अच्छा से आपको पता चल रहा है कि अब कैसा आ गया कि दोनों का डिग्री सेम हो गया ऊपर नीचे, thirty three thirty three fifty three fifty three. अब देखिए कॉट को लिख सकते हैं one by tan thirty three और plus tan fifty three, same उसी तरह कर दिए नीचे भी। अब इस कंडीशन में क्या होगा, हमने एल सी मतलब सिंपली एलसीएम किया, वन बाई क्या था टेन थर्टी थ्री और प्लस टेन फिफ्टी थ्री, इसको हमने टेन थर्टी थ्री को एलसीएम लिया और जस्ट सॉल्व किया। उसके बाद हमने क्या किया, इसको जैसे ही सॉल्व किया तो हमने देखा ये निकल के आ गया tan fifty three cot thirty three. तो टेन फिफ्टी थ्री को हम क्या कर सकते हैं, कॉट थर्टी सेवन लिख सकते हैं और कॉट थर्टी थ्री को टेन फिफ्टी सेवन लिख सकते हैं, क्योंकि आंसर में हमारा जो है थर्टी सेवन और फिफ्टी थ्री दिया हुआ है, इसलिए उसी टर्म में लाना होगा। ठीक है, तो आ गया आपका आंसर। बस इसी तरह से सॉल्व करना है। तो इस टाइप का क्वेश्चन को भी जो है ये अप्रोच को आप ध्यान में रखेंगे, जब भी एंगल दिया रहे तो आप ये देखिए कौन सा पेयर मिलके 90 डिग्री बना रहा है, उस बेसिस के पे आपका जो सॉल्यूशन है वह काफ़ी इजी हो जाएगा। ठीक है, चलिए नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ। यहाँ देखिए ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। Sine three x minus twenty degree is equals to cos three y plus twenty degree, right. तो इस कंडीशन में क्या होगा आपका कि x plus Y का वैल्यू फाइंड करने बोला जाएगा हमेशा। तो कैसे फाइंड करेंगे बताइए। कुछ नहीं कर रहा है, जो इक्वल है उसको इक्वल रहने दिया। एक को जो है हमने क्या बोला था इस क्वेश्चन को 90 माइनस थीटा में चेंज करेंगे, तो साइन 90 माइनस थीटा हो गया 70 माइनस थ्री वाई। अब इधर हो गया तो ये sorry cos three y plus twenty को हमने चेंज किया तो क्या आया sine seventy minus three y. अब दोनों साइड साइन साइन चेंज हो गया तो साइन साइन सेम हो गया, तो साइन साइन आप काट दीजिए, तो three x minus twenty is equal to seventy minus three y. उसके बाद तो आपको पता है वाई वाला टर्म को लाइक टर्म को वेरिएबल्स को एक साइड कीजिए, तो three x plus three y हो गया। ठीक है, उधर सेवेंटी था ये ट्वेंटी उधर गया तो सेवेंटी प्लस ट्वेंटी नाइन्टी हो गया, तो थ्री इंटू थ्री कॉमन ले लिए तो एक्स प्लस वाई हो गया, एक्स प्लस वाई हो गया तो three into x plus y one ninety, तो x plus y is equals to thirty. ये क्वेश्चन सिर्फ देखने में ही टफ है, पर जब आप इसको सॉल्व करेंगे सही अप्रोच के साथ तो क्वेश्चन काफ़ी ईजी आपको समझ में आएगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन आज के लिए, if cos theta cosec theta is equals to one, अगर कॉस थीटा और cosec twenty three degree one है तो थीटा का वैल्यू क्या होगा। तो देखिए cos theta into cosec twenty three degree one है तो कॉसेक ट्वेंटी थ्री को लिख सकते हैं one by cos theta, right. अब वन बाई कॉस थीटा को सेक थीटा लिख सकते हैं, क्योंकि हमको पता है फॉर्मूला है कॉस जो है वो सेक का उल्टा होता है या सेक जो है कॉस का उल्टा होता है। तो अब देखिए सेक मैंने क्या बोला था, सेक नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है कॉसेक थीटा, तो बस cosec ninety minus theta sec theta, cosec cosec हो गया cancel out, theta is equals to ninety minus twenty three that is sixty seven. तो ऐसे सॉल्व किया जाता है ट्रिगोनोमेट्री का सारा क्वेश्चंस। तो ये जितने भी मैंने आपको दस क्वेश्चंस आज कराए हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप ध्यान से करेंगे, चाहे वो कंपोनेंडो डिविडेंडो वाला हो, चाहे वो इस टाइप का एक्स और वैसा इस टाइप का वैल्यू वाला हो, या आपका ये इस टाइप का क्वेश्चन काफ़ी फेवरेबल क्वेश्चन होता है रेलवे का और एसएससी का।
तो इस और काफ़ी गवर्नमेंट एग्जाम्स में जो ये जो स्टेट का गवर्नमेंट एग्ज़ाम होता है उसमें भी ये क्वेश्चन बहुत ही फेवरेबल है। इसको मैंने आपको बताया कैसे करना है, पेयर अप करिए, उसके बाद जो है आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा कितना पेयर है, क्योंकि सबका वैल्यू वन ही आएगा। इस केस में यहाँ देखिए, और ये वाला तो काफ़ी ईजी है, और ये वाला एक प्लस वाला था, वो मल्टीप्लिकेशन वाला था, ये प्लस वाला था, बाकी प्रोसेस सेम है। आपको वो दोनों एंगल पकड़ना है जो मिलकर 90 डिग्री बनाए, बाद बाकी आप, आपके पास फॉर्मूला है, फिर वैसा कितना पेयर बन रहा है वो आपको समझ में आ गया तो उसको टू से डिवाइड कर दीजिए, इंटू वन कर दीजिए, जैसा हमने किया तो आपका आंसर निकल के आ जाएगा। ठीक है, तो आपका ट्रिगोनोमेट्री यहीं पे ख़त्म हो गया। और इसके बाद जो है अब आपका जो शुरू होगा वो दो तीन चैप्टर अब बस बचे हुए हैं। आपका मैक्स टू मैक्स चार से पाँच दिन में मैथ्स कंप्लीट, मैथ्स जो है पूरा कंप्लीट हो जाएगा। फिर मैथ्स का जो है क्वेश्चन सीरीज चलेगा, उसको भी आपको ध्यान से करना है, क्योंकि बिना प्रैक्टिस का कुछ नहीं होना है। और इसके बाद मैं खाली प्रीवियस ईयर्स को ही डिस्कस करूँगा, तो चैनल पे बने रहे, लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करें। मिलते हैं अगले क्लास में। Thank you very much.